जय माता दी। क्रीम काली काय नमः। क्रीम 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 ह्रीम ह्रीम हुम हुम दक्षिण काली के क्रीम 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 ह्रीम ह्रीम हुम हुम। माँ भगवती आद्य शक्ति काली को कोई नहीं समझ पाया और न कोई समझा पाया। मैं भी प्रयास कर रहा हूं समझने का भी और आपको समझाने का भी। जितनी गहराई में जाते हैं मां भगवती के, उतने ही नए नए रहस्य निकल करके आते हैं। काली काली महाकाली, काली के पापनाशिनी, खड़ग हस्ते मुंड हस्ते, काली काली नमस्तुते। पापों का नाश करने वाली, भुक्ति और मुक्ति प्रदान करने वाली भगवती आद्यशक्ति काली मां ही है। तो काली जी की जो सर्वव्यापकता है, हर जगह है काली मां। यानी हमारे शरीर में जहां पर मूलाधार, लोग बाग बहुत से व्यक्ति चर्चा करते हैं कि साहब मेरे तो सातों चक्र खुलने वाले थे, गुरुजी ने रोक दिए। ऐसा नहीं होता है, आपकी गलती की वजह से रुक गए। तो जहां पर हमारे शरीर में मूलाधार, बहुत से मनुष्यों को यही नहीं मालूम कि हमारे शरीर में मूलाधार चक्र कहां पर है। तो पहले तो आपको अपने बॉडी के जो सात चक्र होते हैं उन चक्रों के बारे में ज्ञान प्राप्त करना होगा, तब तो कुंडलिनी जागृत होगी, तब तो आप काली मां को समझ सकते हो। क्योंकि मां भगवती आद्यशक्ति काली को समझने के लिए चक्रों का ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। केवल मंत्र जपने से कुछ नहीं होगा, केवल तीर्थ यात्रा करने से कुछ नहीं होगा, आपको मां भगवती के गुणों की ओर जाना होगा। तो हमारे शरीर में मूलाधार में जहां ईला व पिंगड़ा व सुषुम्ना नाड़ी से मिलती है, उस मुक्त त्रिवेणी में देव रूप में गणेश तथा देवी रूप में काली जी की ही सेविका डाकिनी देवी का स्थान होता है। बहुत गहराई वाली बात है और ये वही समझ सकते हैं जिन्हों जिनके पास उचित गुरु रहा हो और गुरु जी ने उनको यह ज्ञान दिया हो। मूलाधार से लेकर के ब्रह्म नाड़ी के सहारे जो सहस्त्रार्थ चक्र होता है उसमें बैठ करके शिव तक मिलने की में जो ऊर्जा है वह भी काली ही है।
श्री काली अष्टोत्तर शतनाम स्त्रोत जो है, उसमें काली जी को कृष्ण मात्रा बोला गया है। मतलब बहुत ही गहराई से आपको जाना होगा काली अष्टोत्तर शतनाम का पाठ करते समय। मतलब काली जी की सिद्धि लेने के लिए केवल एक मंत्र जपने से काम नहीं चलेगा। काली हृदय स्त्रोत हो गया, उसका भी अर्थ समझें। काली शतनाम स्त्रोत है, उसको भी समझे, और काली कवच है, उसको भी समझने का प्रयास करिए। केवल मंत्र बोलने से काम नहीं चलेगा। यदि आपको काली जी के बारे में संपूर्ण ज्ञान चाहिए तो आप देव राधा ट्रस्ट में आकर के काली जी के बारे में आठ दिन का कोर्स होता है। आठ दिन में यूँ मान के चले आप प्रतिदिन आठ घंटे के हिसाब से चौसठ घंटे तक आपको काली माँ के बारे में पढ़ाया जाएगा कि वास्तव में काली माँ क्या है, उनको कैसे प्रसन्न किया जाता है। जो भी व्यक्ति माँ भगवती आद्यशक्ति काली को अपना गुरु मानता हो, उनका इष्ट मानता हो, उनकी सिद्धि प्राप्त करना चाहता हो, भटको मत, आपको गहरे ज्ञान की आवश्यकता है। तब आप उनके बारे में आप अच्छे से समझ सकते हो कि उनको क्या चीज चाहिए और कब चाहिए, तब तो वो प्रसन्न होगी आपके लिए। तो काली अष्टोत्तर शतनाम स्त्रोत जो है, उसमें काली जी को ही कृष्ण मात्रा कहा गया है, कृष्ण नंद प्रदायिनी कहा गया है, यानी कि कृष्ण को आनंद प्रदान करने वाली, कृष्णानंद प्रदायिनी। तो काली माँ के जो अष्टोत्तर शतनाम है, उनके हर नाम का अर्थ भी आपको समझना पड़ेगा। तो अर्थात कृष्ण को आनंद प्रदान करने वाली कृष्ण वल्लभा भी कहा गया है। अर्थात भगवान कृष्ण के तत्व रूप में समाहित जो शक्ति है वह काली जी ही है। यानी काली ही कृष्ण है और कृष्ण ही काली है, यह प्रूव होता है। तो बहुत से ऐसे मनुष्य हैं जो वैष्णव धर्म पालन करते हैं, वो जो हम शाक्त परंपरा वाले बहुत से साधक हैं उनसे नफरत करते हैं कि नहीं, ये शाक्त परंपरा वाले काली वाले हैं, शराब चढ़ाते हैं, मांस चढ़ाते हैं, शमशान जाते हैं, भस्म का प्रयोग करते हैं, तो उन्हें एक अलग दृष्टि से देखा जाता है। जबकि काली ही कृष्ण है और कृष्ण ही काली है, यानी कुछ वैष्णव लोग हैं वह भी एक तरीके से काली जी की ही उपासना करते हैं कृष्ण के माध्यम से।
तो जो कृष्ण भक्ति में डूब करके बहुत से मनुष्य पूरे दिन भर राधे राधे करते रहते हैं, ये राधे राधे क्या है? ये राधे राधे अप्रत्यक्ष रूप से काली जी का ही नाम है। यदि आप गहराई में जाएंगे तो आपको निश्चित तौर से पता लगेगा कि काली जी ही सर्वव्यापक रूप में है और सर्वोत्त उत्कृष्ट है, जो कभी भी खारिज नहीं कर सकते आप। इसलिए ओम क्लीम कृष्णाय नमः यह मंत्र भी बनाया गया है। क्लीम यानी काली और कृष्ण यानी काली। तो ओम क्लीम कृष्णाय नमः जप करने से भी कृष्ण की और काली जी की दोनों की आराधना होती है। तो इन गुण रहस्यों को समझे बिना आप अच्छे तांत्रिक नहीं बन सकते और आपको सिद्धि भी प्राप्त नहीं हो सकती। आपको अपने इष्ट के बारे में बहुत गहराई से ज्ञान होना चाहिए। इष्ट यानी सबसे प्रिय, जिसको हम दिल से चाहते हैं, आत्मा से चाहते हैं, जिसके लिए हम सबको सर्वस्व न्योछावर कर देते हैं, सर्वस्व समर्पण कर देते हैं, तो उसको हम इष्ट बोलते हैं। और इष्ट के बारे में हम नहीं जाने, माने हम जिससे सबसे ज्यादा प्रेम करते हैं, यानी हम अपनी प्रेमिका भी कह सकते हैं, तो उसके बारे में तो हमें नस नस से वाकिफ होना चाहिए, तब तो हम उनकी आराधना कर पाएंगे और उनको प्रसन्न कर पाएंगे। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। राम ह्रीम काली के घोर दृष्टे रुधिर प्रिय रुधिर पुण्य वक्त्रे रुधिरावृति स्तनी, यानी कि रुधिर प्रिय यानी खून प्रिय है उनको। रुधिर पूर्ण वक्त्रे यानी रुधिर से स्नान करने वाली, रुधिराव्रत स्तनी मम सर्वशत्रुनम खादे खादे यानी शत्रुओं को नाश करने वाली। रीम रीम काली के मदी शत्रुनम समर्पयामी, शत्रुओं को हम मां को भेंट दे रहे हैं। तो ये कोई साधारण चीज नहीं आद्यशक्ति काली जिनको समझना, और जो नहीं समझ सकते उनके लिए हम कुछ नहीं कर सकते, और जो समझना चाहते हैं उनके लिए हमारे दरवाजे हमेशा खुले हैं। जब चाहें तब आप देव राधा ट्रस्ट से व्हाट्सएप नंबर है, उनसे संपर्क करके अपना परिचय देते हुए उनके बारे में यदि जानना हो तो आप सहर्ष आप देव राधा ट्रस्ट आ सकते हैं। ऐसे देव राधा ट्रस्ट द्वारा जो नहीं आ सकते, दूर बैठे हैं, उनके लिए काली रहस्य नामक किताब लिखी गई है, महामाया से मोक्ष। ये किताब का नाम है। आप चाहें तो किताब को देवराधा ट्रस्ट से मंगवा सकते हैं। भगवान आप सबको सद्बुद्धि प्रदान करें। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।